कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए डॉक्टर चंद्रेश वेव को और करें अपने basic and advance trading classes का सपना साकार। Download the app now.
कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel doctor Chandresh wave. तो आज का अपना जो वीडियो है वीकली सीरीज का वीडियो है और जैसा कि मैं हर बार आता हूँ, हर वीक में एक आध दो बार कनेक्ट होता हूँ और आपके साथ में जो है सारी की सारी एनालिसिस जो है उसको आपके सामने रखता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो बात हम लोग जो है करने वाले हैं बहुत सारी चीज़ों के बारे में आज की, और कुछ वीडियो के अंदर, पिछले कुछ वीडियो के अंदर हमने जो कुछ भी मिस किया था उसके बारे में भी आज जो है डिटेल में बातचीत कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। जैसा हमारा बात हुआ था लास्ट वीडियो में और मैंने जैसा कि आपको बताया था कि मार्केट जो है मे बी पॉसिबल है नीचे आ सकता है और इक्कीस आठ सौ से लेकर इक्कीस दो सौ के मैंने जो दो टारगेट दिए थे उसके हिसाब से जो है काम हो सकता है। और पहला टारगेट जो था एक सौ इक्कीस आठ सौ का था निफ्टी में, वो एग्जैक्टली इक्कीस आठ सौ तक तो नहीं आया, बट कहीं ना कहीं उसने कोशिश की एक बार। और जैसा कि मैं अगर बात करूँ तो इक्कीस नौ सौ दस, नौ सौ बीस के आसपास वो आया और वहाँ से वापस से जो है एक दिन था वो ऊपर की साइड चला और दूसरे दिन जो है फिर मोस्टली साइडवेज होकर जो है बंद हुआ, ठीक है। सौ पॉइंट के आसपास जो है नीचे बंद हुआ। अभी दोस्तों एक बहुत अच्छा ट्रेड था अपने पास और मैं एक्चुअली मैं लाइव उसको आपके साथ में जो कनेक्ट नहीं कर पाया। यहाँ पर जो मार्केट खुला था ऊपर, मैं बात कर रहा हूँ ये जो है थर्टीन मार्च की, ठीक है। थर्टीन मार्च की जो उस, उस दिन में जो हमारे वीडियो के बाद में, वीकली सीरीज के वीडियो के बाद में जो मार्केट गैप अप खुला, उसी वक्त पे जो है बाईस चार सौ साठ के आसपास उसी वक्त पे मुझे लग रहा था कि ये जो है यहाँ से तीन सौ से चार सौ पॉइंट में भी पॉसिबल है इस पॉइंट से कि निफ्टी जो है नीचे आ सकता है, ठीक है। और बहुत अच्छा एक ट्रेड जो था मुझे दिख रहा था वहाँ पर। एक चीज़ थी कि वहाँ से जो है पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा थी कि वहाँ से नीचे आने के बाद वहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अपना जो था बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल बैठ रहा था। तो मैंने खुद भी जो है उसमें पुट का एक पोजीशन जो था वो बाय किया था और वहाँ से मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट जो है मिला, ठीक है। वो प्रॉफिट जो है मैंने बुक किया पूरा का पूरा, तो मैं नीचे तक उसको होल्ड नहीं कर पाया, मगर तकरीबन जो है मैंने बाईस हज़ार के आसपास जो है उसको मैंने पोजीशन को काटा और उसके बाद में फिर जो है मैंने कोई ट्रेड जो है इनिशिएट नहीं किया दोस्तों, ठीक है। फिर दूसरे दिन जो है मार्केट ने ट्राई किया ऊपर आने के लिए, ये काम हुआ चौदह तारीख को, ठीक है, तेरह तारीख के बाद में चौदह तारीख को मार्केट खुला, मार्केट फिर से ऊपर आया और मार्केट जब ऊपर आया फिर से वो बाईस एक सौ अस्सी, बाईस दो सौ के आसपास आया, ठीक है। ये पॉइंट की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर। और फिर से जैसा कि मैं बोल रहा था कि हमें कॉल ज़्यादा नहीं खरीदना है, हमें पुट जो है खरीद के जाना है ज़्यादातर मामलों में, ज़्यादातर केसेस में। उस वक्त भी मैंने जो है एक पुट यहाँ पर इनिशिएट किया, तकरीबन तकरीबन जो था 150 के आसपास के जोन में था और उसको मैंने जो है होल्ड किया, वापस से उसको जो है बाईस हज़ार के आसपास मैंने जो है उसको निकाल दिया। तो ओवरऑल मेरे दो ट्रेड जो थे मैंने लास्ट वीक में इनिशिएट किए, मुझे बहुत अच्छा लगा वो ट्रेड। यहाँ पर दोस्तों जो है मैं आपके साथ में जो आकर बात करता हूँ वीकली सीरीज में, ज़्यादातर मामलों में मैं जो है आपको ट्रेड नहीं देता हूँ, मैं लेवल देता हूँ और लेवल के हिसाब से मैं आपके साथ में जो है बात करता हूँ। उसकी कई सारी वजह है क्योंकि आप किस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो से चल रहे हैं, आप किस तरह से अपने आप को जो है मैनेज कर रहे हैं, आपकी पोजीशनों को आप किस तरह से मैनेज कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपके पर्सनल होती है और वो उसके हिसाब से जो है आप अगर मैनेज सही से नहीं करेंगे तो आपको जो है लॉजिकली दोस्तों नुकसान भी हो सकता है, ठीक है। अभी आने वाले वीक की अगर मैं बात करूं, आने वाले वीक में क्या संभावनाएं हो सकती है निफ्टी के अंदर और साथ ही साथ में बैंक निफ्टी में भी हम देख लेंगे। मैं ज़्यादातर बैंक निफ्टी में जो है चार्ट कम प्रैक्टिस करता हूँ, मैं निफ्टी के अंदर ही ज़्यादातर काम करता हूँ, तो इसलिए मैं ज़्यादा बात जो है निफ्टी की करता हूँ दोस्तों। अभी दोस्तों क्या हो सकता है यहाँ पर हम देखेंगे कि वन आवर टाइम फ्रेम में दो बार एक लोअर जोन में मार्केट जो है आया है, ठीक है। ये बात को तो हम जो है मानेंगे कि सही है, ये बात सही है, ठीक है। यहाँ पर ये लोअर जोन में आया है और उससे पहले भी इसी जोन में एक बार जो है यहाँ पर आ चुका है। तो तीन ऐसी ए, तीन बार जो है इस जोन में मार्केट कहीं ना कहीं आया है, ठीक है। अभी दोस्तों हमें इस जोन का लोअर पॉइंट, यानी कि मैं अगर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर भी मान लूँ, ठीक है, तो दोस्तों 21,900 को मैं जो है एसएल के तौर पर प्लेस करूंगा निफ्टी के अंदर, ठीक है। एसएल मैं आपको बता दूं 21,900, ठीक है। अगर यहां से हम एक लॉन्ग पोजीशन अगर बिल्डअप कर पाए, अगर यहां से हम एक लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप कर पाए दोस्तों यहां से ही, ठीक है, तो मे बी पॉसिबिलिटी है कि एक तो ये टारगेट आ सकता है, ठीक है, 22,200 के आसपास का पहला टारगेट जो है बन सकता है आपका। यहाँ पर मैं अगर बताऊं तो एग्जैक्ट ये वाला पॉइंट, ठीक है।
ये वाला पॉइंट है वो मे बी पॉसिबल है कि यहाँ तक ये मार्केट जो है वो आ सकता है। और यहाँ से भी हम नीचे से भी गिने तो तकरीबन 200 पॉइंट तक का एक बाउंस हमें निफ्टी के अंदर आता हुआ नजर में आ सकता है दोस्तों। ठीक है, ये बात हो गई निफ्टी के अंदर आने वाले वीक में मे भी पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पर इसने अभी अभी जो है दो दो बार अपने आप को टेस्ट किया इस जोन में। ठीक है, ए दो बार हो गया, तो मे भी पॉसिबल है कि एक कोई छोटी टाइम फ्रेम का ए बी सी डेवलप हुआ, ठीक है, उसके बाद में अगर ए बना है ये बी है तो उससे कम वक्त में ऊपर जो है ये ब्रेक होना चाहिए था, zero to B trend line भी बननी चाहिए थी। बट उन सारी चीज़ों को अभी साइड में रखे तो भी पॉसिबिलिटी है कि एक बाउंस जो है एक्सपेक्टेड है। फर्स्ट टारगेट उसका बाईस दो सौ और सेकंड टारगेट दोस्तों बाईस चार सौ पचास तक का रह सकता है। यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल बैठ रहा है, ठीक है, इसीलिए मैं इस ट्रेड को आपके सामने रख रहा हूँ। बाईस दो सौ ऊपर का जो है टारगेट पहला और दूसरा टारगेट अपना जो है दोस्तों बन सकता है बाईस चार सौ तक। ठीक है, अभी मान लीजिए कि क्योंकि आने वाले अभी भी मार्च एंड तक ये मार्केट नीचे रहने की संभावनाएं हैं, मार्केट नीचे जाने की संभावनाएं थोड़ी ज़्यादा है, तो अगर आपको ये ट्रेड को छोड़ देना है, आपको शॉर्ट ही करना है मार्केट को या पी ही लेना है, कॉल बाय नहीं करना है, तो आप एक काम कर सकते हैं, मार्केट को धीरे धीरे जो है ऊपर आने दे थोड़ा सा, ठीक है, उठापटक बहुत होने वाली है। मार्केट जैसा ही ऊपर आता है बाईस दो सौ के आसपास, तो 25 से 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा लगाकर आप जो है इस जोन में मार्केट को शॉर्ट कर दीजिए बाईस दो सौ के आसपास। अगर वाकई में मार्केट अच्छा चल जाता है, थोड़ा अच्छा ही चलता है, तो बाईस चार सौ के आसपास जो है आप ट्राई कर दीजिए कि इसको शॉर्ट करने की। बाईस चार सौ के आसपास मौका मिलता है तो आपका स्टॉप लॉस दोस्तों बाईस पाँच सौ बीस, पाँच सौ पच्चीस का आसपास का रहेगा। ठीक है, ये मौका मिलेगा तो यहाँ से अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा। और इसको जो है अभी काम करना है कुछ दिनों तक, वन आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से यहाँ पर कुछ रुकना है, काम होना है, फिर इसका जो है ब्रेकआउट पॉइंट डिसाइड करेगा कि ये मार्केट को यहाँ से ऊपर की जर्नी में ले जाएगा निफ्टी को या नीचे की जर्नी में लाएगा। तो ओवरऑल निफ्टी के अंदर मैंने बात बताई, मे बी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि 15 मिनट टाइम फ्रेम और छोटे टाइम फ्रेम में सी वेव कहीं ना कहीं डेवलप हो चुके हैं और सी वेव में कहीं ना कहीं काम हो चुका है, तो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि ऊपर की साइड में चले। Zero to B trend line 15 minute time frame में मैं देखना चाहूँगा क्या इसने ब्रेक किया है तो नहीं किया है। तो ये जो कोई भी राइज होगा वो करेक्टिव राइज होगा दोस्तों, ठीक है, ये बाईस दो सौ तक आए या बाईस चार सौ तक आए, बट ये जो कुछ भी होगा करेक्टिव राइज होगा, इस बात को आप जो है थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। ठीक है, तो सारी बातें हमने बताई। जो कोई भी राइज होगा करेक्टिव राइज होगा, बट राइज जरूर होगा यहाँ से एक बार के लिए। ठीक है, ओवरऑल बड़ी टाइम फ्रेम में अगर बताऊँ, बहुत सारी बात चल रही है मार्केट में, बड़ा गिर गया, ज़्यादा गिर गया, ये हो गया, वो हो गया, गिरावट जारी रहेगी, थमेगी। ओवरऑल दोस्तों अभी तक अगर मैं बात करूं तो अपने जो रिसेंट स्विंग हाई अपना जो लगा है बाईस पाँच सौ, उससे तकरीबन हम 500 पॉइंट ही नीचे आए हैं। तो इतना कुछ भी अभी भी मुझे नहीं लग रहा है कि इतना ज़्यादा डरना या इतना कुछ घबराना चाहिए आपको। आ, ये काम होगा, ये हेल्दी करेक्शन है। हेल्दी करेक्शन के बाद में आ, फिर जो है निफ्टी में भी ऊपर की साइड में निकलेगा, पहली बात। दूसरी बात दोस्तों, जो स्मॉल कैप और मिड कैप है उसमें भी जो कोई भी स्टॉक बड़ी टाइम फ्रेम की साइकिलें घुमाकर ऊपर चलने का स्टार्ट कर रहे हैं, वो वाले स्टॉक जो है वही चलेंगे, जो खराब क्वालिटी के स्टॉक है वो मे बी नहीं चलेंगे। अच्छी क्वालिटी में अगर मैं बात बताऊं तो जो जो भी स्टॉक 10-10 12-12 सालों से अब चलना स्टार्ट हुए हैं वो स्टॉक चलेंगे और वो अच्छी क्वालिटी के माने जाएंगे। ये बात मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। फिर आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं अपने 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 तरीके से दोस्तों, ठीक है। निफ्टी में बात कर ली हमने, बहुत ज़्यादा अच्छा खासा मैंने आपको एनालिसिस इसके बारे में करके आपको समझाया, आपको बताया। बैंक निफ्टी के अंदर चले जाते हैं और वहाँ पर देख लेते हैं क्या वहाँ पर दोस्तों देखिए वही जो जोन अपना ड्रॉ आउट था उसी जोन में बैंक निफ्टी है अभी भी, और अभी भी अपना सिस्टम जो है बता रहा है कि बैंक निफ्टी एक बार के लिए नीचे की साइड में 44,000 जो है, 44,000 का जो लेवल है उसको जो है मे बी पॉसिबल है कि टेस्ट कर सकता है, ठीक है। अभी अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि क्या ये ए बी और सी बना, उसके बाद में ये जो है करेक्टिव राइज है, तो उसके लिए अगर मैं किसी भी बड़ी टाइम फ्रेम की अगर बात करूँ उसको मैं रिटेस्ट करना चाहूँगा। डेली टाइम फ्रेम की एक मैं जो है लाइन ड्रॉ अगर मैं करना चाहूँ तो डेफिनेटली ये जो है अभी भी करेक्टिव राइज ही था और अभी भी अपना इंटेंट जो है निफ्टी का गिरने का चालू, सॉरी बैंक निफ्टी का चालू रहेगा, ठीक है। तो बैंक निफ्टी जो है किसी भी हिसाब से निफ्टी को ऊपर ले जाने में इतना ज़्यादा सपोर्ट सपोर्टिव रोल नहीं करेगा, ऐसा डोजी बनाकर धीरे धीरे, बट धीरे धीरे उसको जो है आना नीचे ही है, ठीक है। तो ये बात हो गया निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों के अंदर। अभी दोस्तों क्रूड को हम देख लेते हैं क्योंकि लास्ट मैंने काफ़ी दिनों से जो क्रूड के ऊपर मैंने बात नहीं की है और बहुत सारे आ, लोगों की कमेंट भी मुझे देखने को मिली कि सर आप क्रूड के बारे में बात कई टाइम से जो है आपने नहीं की। स्टॉक स्पेसिफिक तो बहुत सारी बातें हम लोग जो है करते ही रहते हैं। क्रूड ऑयल फ्यूचर एमसीएक्स में इसको मैं ओपन करना चाहूँगा और जैसा कि हमारा बात हुआ था और जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ, क्रूड ऑयल का कंसोलिडेशन जो है यहाँ पर ये कहीं ना कहीं ख़त्म करके ऊपर निकलने की कोशिश जिस दिन करेगा, क्रूड दोस्तों जो है ऊपर की साइड में 9000 तक जा सकता है। ठीक है, जिस दिन इसका करेक्शन खत्म होगा, जिस दिन इसका काम खत्म होगा, जब भी निकलेगा, जब भी सिग्नल आएंगे वो वक्त पे मैं बता भी दूंगा, बट क्रूड यहाँ से जो है जाना ऊपर ही चाहिए। ठीक है, क्रूड की अगर मैंने बात कर ली, गोल्ड गोल्ड सत्तर हजार के लिए निकला है और सत्तर हजार जाएगा। दो चार दिन पाँच दिन इधर उधर वो हो सकता है, बट गोल्ड जो है यहाँ पर ट्रायंगल का ब्रेकआउट देकर बहुत अच्छे से चला है और अभी भी ये जो है ऊपर की साइड में सत्तर हज़ार के आसपास जाता हुआ हमें नज़र में आएगा। बाकी स्टॉक स्पेसिफिक तो बहुत सारी बातें हमने पहले भी कर रखी है, हमारी बात ऑलरेडी हो चुकी है। स्टॉक स्पेसिफिक IT में कोई दिक्कत नहीं है, IT चलेगा, डेफिनेटली चलेगा IT. ठीक है, और दोस्तों मैं बात करना चाहूँ और अगर मैं जो है मिड कैप के चार्ट को एक बार ओपन कर लूँ डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से, ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से, मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से, तो expansion of moving average mid cap में थोड़ी ज़्यादा ही हो गई है। ठीक है, रीज़न जो कुछ भी हो वो ढूंढ लेगा मार्केट, बट इसमें थोड़ा सा मिड कैप जो है वो साइडवेज टू नेगेटिव हो सकता है आने वाले वक्त में, जैसी बात भी चल रही है। ठीक है, और अगर वो मिनिमम रिट्रेसमेंट भी जो है वो चालीस हज़ार के आसपास यानी छः हज़ार पॉइंट तक की गिरावट मिड कैप में हो सकती है दोस्तों। इस बात की हम जो है एकदम बारीकी से इसको जो है हम ध्यान में रखेंगे। Two to four trend line आपके लिए मैं डेली टाइम फ्रेम में मिड कैप में अगर डालना चाहूँ, ये पॉइंट रहेगा जहां पर ट्रेंड जो अपना जो है पूरा का पूरा घूम जाएगा। ठीक है, ये पॉइंट जो अगर ब्रेक होगा फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास का जो पूरा का पूरा ये जो पॉजिटिव ट्रेंड था वो नेगेटिव में शिफ्ट हो जाएगा और आने वाले आठ महीने से लेकर एक साल तक जो है मिड कैप जो है थोड़ा अंडर परफॉर्म करेगा as compare as to Nifty. ठीक है, बाकी का काम जो है लार्ज कैप संभाल लेंगे फिर निफ्टी में। आप जानते हैं जैसे कि आईटीसी में अच्छा एक ट्रेड इनिशिएट आप कर सकते हैं, इसको जो है एज अ इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए बहुत अच्छा ट्रेड एक इनिशिएट हो रहा है आईटीसी में। मैं आपको बताऊं यहाँ से आपको 30 से 40 परसेंट तक की प्रॉफिट जो है आईटीसी में देखने को मिल सकती है। ठीक है, विदाउट एनी डाउट। तो आप इसके अंदर जा सकते हैं। वैसे भी मिड कैप अपने कुछ वक्त के लिए चलने वाले नहीं है, तो ऐसे अच्छे स्टॉक को पकड़ के हमें जो है बैठ जाना है। चौदह हज़ार के आसपास कहीं ना कहीं जो चला था नौ हज़ार पाँच सौ से दस हज़ार से लेकर स्मॉल कैप ऊपर जो है सोलह हज़ार छः सौ के आसपास गया था। अभी डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये फोर्थ वेव जो है डेवलपिंग मोड में अपना दिखा रहा है, तो मे बी पॉसिबल है तेरह हज़ार पाँच सौ के आसपास, तेरह हज़ार पाँच सौ से लेकर तेरह हज़ार के बीच में एक जो है अपना टाइम एक्सपेंड करेगा स्मॉल कैप इंडेक्स, और फिर जो है मे बी पॉसिबिलिटी है कि ऊपर की साइड में चलना चालू होगा, क्योंकि as compare as to other index small cap में जो है हमेशा से पिटाई ज़्यादा ही होती है, उसको मार ज़्यादा ही खाना होता है, ठीक है, जब भी कुछ नेगेटिव बात आती है तो, तो रहेगा ये <laughs> ये, ये सारी बातें जो है रहेगी। और <laughs> ये एक ऐसा छोटा लड़का है बेचारा जिसको हमेशा से बड़े भैया की गलती पर भी जो है मार पड़ती ही पड़ती है, ठीक है। इस बार तो बोला जा रहा है कि उसने ही ये शरारत की है तो इसको तो अलग से कूटा जाएगा, ठीक है। इसके चक्कर में दूसरे म्यूचुअल फंड्स भी जो है उनके एनएवी भी गिर रहे हैं ये स्मॉल कैप के चक्कर में। मैं कल पढ़ रहा था कि, और दिमाग में मेरा जो है एक स्टोरी बन रहा था, क्रिएट हो रहा था कि मान लो लार्ज कैप मिड कैप उसको जो है पीटा जा रहा है, स्मॉल कैप को पीटा जा रहा है, और उसके अंदर एक दूसरा बंदा आता है वो म्यूचुअल फंड है, तो वो बोल रहा है यार मैं तो म्यूचुअल फंड हूँ, मुझे क्यों कूट रहे हो? म्यूचुअल फंड भी बोलेगा, वो मार्केट बोलेगा तू भी आ जा, तुझे तो वो अभी भी तुझे भी जो है स्मॉल कैप में जो चल रहा था उसके हिसाब से तुझे भी अभी जो कूटना बाकी है। बट ओवरऑल मैं न्यूज़ पे ज़्यादा नहीं जाता, स्टोरी पे ज़्यादा नहीं जाता। आपको मैं बताऊँ ये जो था अभी भी हेल्दी करेक्शन है। जैसा मैं यूट्यूब में पढ़ रहा हूँ, बड़े-बड़े एनालिसिस, बड़े-बड़े इन्वेस्टर बोल रहे हैं क्रैश हो गया, क्रैश हो गया। बहुत बड़ा नाम संजीव भसीन बोल रहे थे क्रैश हो गया। क्या यार अभी मानेंगे उनको, क्या अब <laughs> क्या बात करेंगे, ठीक है। आई I F L के वो जो है बहुत बड़ी पोस्ट पे है और उनको क्रैश वर्ड यूज़ करने से पहले एक बार सोचना चाहिए, ठीक है। बट ओवरऑल कुछ भी ठीक है, अपॉर्चुनिटी है। बेल सेल, मैं अभी मुंह पे मुंह रट्टा हो गए हैं ये सारे स्टॉक के नाम। ए बी कैपिटल, ऐसे ऐसे स्टॉक जो है, बंधन बैंक भी 180 के आसपास, ठीक है। इसको देख लेते हैं, लास्ट बार हम इसको जो बात नहीं कर पाए अच्छे से। तो दोस्तों मैं बोल रहा था लास्ट में जब मैंने इसको अपनी पोजीशन में से निकाला बंधन बैंक को, ठीक है, मैंने बोला था कि अगर ये मौका मिलता है तो एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पर 150 160 के आसपास कॉन्ट्रा ट्रेड होगा, और अगर ये वाकई में, क्योंकि इसकी इंट्रेंसिक वैल्यू के हिसाब से बहुत सस्ता है, इसकी अगर मैं बताऊँ फ्यूचरिस्टिक अगर व्यू रखते हैं तो भी ये बहुत सस्ता है, ठीक है। तो बंधन बैंक को जो है ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बट स्टॉप लॉस 150 का है। इस बात को आपको जो है हमेशा जहन में, दिमाग में, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो और तो कुछ ज़्यादा बात करने के लिए इस वीक में है नहीं।
यहीं पर मैं वीडियो को ख़त्म करना चाहूँगा। अगर आपका कोई और सुझाव है, आप अगर कुछ भी और पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, तो उसके बारे में भी जो है हम बात करेंगे, ठीक है। तो thank you for watching video दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।